नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक पर पड़ताल दुनिया भर की। आज आपके साथ इस कार्यक्रम में हम बात करेंगे दो देशों के बारे में, थाईलैंड और ग्वाटेमाला। दोनों बिल्कुल अलग-अलग हैं। थाईलैंड है South East Asia का अहम देश। यहाँ पर लंबे समय से कोशिश हो रही है कि यहाँ जो सामंतशाही है, यहाँ जो मिलिट्री शासन है, उससे किस तरह से बाहर निकाला जाए। फिलहाल ऐसा लगता है कि जो मूव फॉरवर्ड पार्टी का अलायंस था वह विफल रहा है और दोबारा सत्ता जा रही है, या यूँ कहिए चली गई है मिलिट्री के पास, सामंतशाही के पास। इसके पेचोखम हम समझेंगे और साथ ही साथ हम बात करेंगे ग्वाटेमाला की। बहुत अहम देश, बनाना रिपब्लिक नाम यहीं से इमर्ज किया था और आज वहाँ सत्ता बदली है और अमेरिका परेशान है। क्यों है परेशान, आइए बात करते हैं प्रबीर पुरकायस्थ से। प्रबीर, आज हम पड़ताल दुनिया भर में आपसे बात करेंगे, जानना चाहेंगे भारत के जो बगल में एक देश है थाईलैंड, उसमें जो सत्ता परिवर्तन हुआ है, उस सत्ता परिवर्तन को लेकर अलग-अलग कयास चल रहे हैं। शुरू में जो खबरें आ रही थी उसमें ऐसा लग रहा था कि वहां पर जो सामंतशाही है और जो मिलिट्री जुंटा का शासन है उसे चुनौती मिलेगी, लेकिन फिर वहां चीजें बहुत तेजी से बदली हैं। जो पीटा चुनकर आए थे मूव फॉरवर्ड पार्टी के, उन्हें बाहर कर दिया गया है और अब जो खबरें हैं वो बता रही हैं कि दोबारा से तकरीबन वही कॉलिशन वापस थाईलैंड में आ रहा है। खबरें जो बता रही हैं हमें।
देखिए, दो चीज इसमें है। एक तो है कि जो कोalition पहले जीता था और जिसकी लीडर मूव फॉरवर्ड पार्टी के नेता थे, उनको उन्होंने डिस्क्वालीफाई कर दिया था कुछ बहाने में, कुछ बहाने लेकर कि आप कुछ टेलीविजन कंपनी चलाते थे पहले तो आप क्वालिफाइड नहीं है मेंबर ऑफ पार्लियामेंट बनने वगैरह वगैरह। तो कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट के जरिए इनको बाहर कर दिया और इन कोalition को भी मेजॉरिटी उस वक्त जो मिली थी, जो चुनी हुई पार्लियामेंट में, उनको 250 सेनेटर्स की भी जॉइंट मीटिंग होती है वो प्राइम मिनिस्टर चुनने के लिए। मतलब लोअर हाउस जिसे हम कहेंगे 500 मेंबर होते हैं, अपर हाउस नॉमिनेटेड है पूरी तरह से किंग और मिलिट्री द्वारा, और उसमें 250 मेंबर्स होते हैं। तो उसमें 376 वोट अगर नहीं मिला तो आप प्राइम मिनिस्टर नहीं बन पाएंगे। तो ये कोalition को 376 नंबर पहुंचना संभव नहीं हो रहा था, क्योंकि मिलिट्री पार्टीज, किंग की पार्टीज भी इसमें शामिल है और उसको, उनको भी कुछ सीट मिला था। पुराने जो प्राइम मिनिस्टर है प्रयुत कह के बहुत दिन वहां राज कर रहे हैं, उनकी पार्टियों की भी कुछ सीट्स थी तो वो इसीलिए मेजॉरिटी नहीं पा रही थी। पीछे जो खेल है ये है कि पहले वहाँ शिनवात्रा, Thaksin Shinawatra पहले प्राइम मिनिस्टर रहे हैं और उनकी काफ़ी पॉपुलैरिटी थी।
जी।
वो बिलियनियर है, बहुत पैसे हैं उनके पास, बट फ्यूडलिज्म और कैपिटलिज्म की टक्कर में तो वो आम जो जनता है उनको प्रेफर किया था मिलिट्री रूल के जगह या किंग की पार्टियों के जगह। तो शिनवात्रा को पहले तो उनको हटाने की कोशिश की, उनकी सिस्टर आए थे, उनको भी हटा दिया था।
जी।
तो शिनवात्रा 2006 के बाद देश के बाहर रहे हैं, क्योंकि वापस अगर आएँगे 2008 में उन पर केस दर्ज कर दिया था करप्शन वगैरह के, तो इसीलिए वो देश के बाहर है तब से। तो लग पंद्रह साल बाहर है।
पंद्रह साल बाद।
लगता है कि पीछे दोनों के बीच में बातचीत हुई थी। देखने वाली बात तो ये है कि इनकी जो पार्टी शिनवात्रा बैक्ड पार्टी जो कहेंगे, शिनवात्रा की पार्टी है, प्यू थाई पार्टी और मूव फॉरवर्ड पार्टी की कोalition थी जिन्होंने चुनाव जीता था।
जी।
उन्होंने तब वादा किया था कि हम मिलिट्री पार्टियों के साथ हाथ नहीं मिलाएँगे, पर क्योंकि शिनवात्रा को वापस आने दिया जा रहा है, साफ़ है कि उन्होंने उनको मिलिट्री ने उनको तोड़ा है।
हाँ।
अब मिलिट्री पार्टियों के साथ मिलकर प्यू थाई पार्टी सरकार बनाएगी, यही लग रहा है, होने वाला है। तो ये इस इस पर क्या प्रतिक्रिया होगी, क्या पार्लियामेंट में जो जीत के आए हैं उनकी पार्टी, उनकी क्या रवैया होगी, उनके लेजिस्लेचर्स पार्लियामेंटेरियंस की क्या रवैया होगी, देखने वाली बात है।
जी।
पर लग रहा है कि शिनवात्रा के साथ मिलिट्री पार्टीज़ और रॉयल फोर्सेस जो है वो उन्होंने समझौता किया। ये भी है कि रॉयल फ्यूडल फोर्सेस जो थाईलैंड में है वो जमीन पे कब्जा किए हुए हैं, उन पर काफी जमीन है, इसीलिए तो फ्यूडल लैंडलॉर्ड्स कहते हैं ना इनको।
जी। जी। जी।
तो उनका राजा जो है, राजा तो बाहर है, वो तो देश में है ही नहीं, पंद्रह बीस साल से वो देश खास आता नहीं है।
जी।
तो उनके नाम पे लैंडलॉर्ड्स और मिलिट्री वहाँ पर शासन करते हैं। तो उस जो शासक वर्ग रहा है, जिसको मैं कहूँगा पुराना शासक वर्ग, उनके साथ Thaksin Shinawatra का जो कैपिटलिस्ट फोर्स है उसकी क्या समझौता होगा, ये देखने वाली बात है। क्योंकि ये पहली बार जब शिनवात्रा आए थे यही फ्रैक्चर लाइंस वहाँ पे निकला था और फ्यूडल फोर्सेस और मिलिट्री और रॉयलिस्ट जो है इनको शिनवात्रा को बाहर कर दिया था, उसके बाद उसको जीतने नहीं दिया था।
जी।
और जो वहाँ पर थाईलैंड में बड़े विस्फोट भी हुए हैं, बहुत संघर्ष हुए हैं, जिसके ज़रिए ये मूव फॉरवर्ड पार्टी लोगों के सामने आया। तो उसका अब क्या होगा, जनता क्या करेगी, अब तो देखने वाली बात है। पर लगता है कि इन दो फोर्सेस के बीच में एक समझौता हुआ है, इसीलिए शिनवात्रा वापस आए हैं और इसीलिए प्यू थाई पार्टी जो है रॉयलिस्ट और मिलिट्री फोर्सेस के साथ हाथ मिला रही।
एक बात साफ दिखाई दे रही है प्रबीर कि थाईलैंड में जब चुनाव हो रहे थे और ये दो पार्टियाँ साथ आई थी, मूव फॉरवर्ड पार्टी और दूसरी पार्टी, इन्होंने जिस तरह से जो वादे किए थे कि कुछ असर कम होगा जुंटा का, वह विफल रहा और वापस जिसने सोचा भी नहीं था कि पंद्रह साल जिन्होंने बाहर रहे उनके साथ समझौता करके सामंतशाही और जुंटा दोबारा थाईलैंड पर कब्जा इस तरह से करेंगे।
बनस्पत ये है कि उसमें पूंजीवादी शक्तियाँ भी शामिल होंगे, तो वो थोड़ा कमज़ोर तो हुए हैं क्योंकि उनको पूंजीवादी शक्ति थी शिनवात्रा, फ्यूडल और रॉयल फोर्सेस और मिलिट्री फोर्सेस के जगह पे सिर्फ़ उन वो भी इसमें शामिल होंगे। तो एक कॉम्प्रोमाइज जो है हुआ है जिसमें मूव फॉरवर्ड पार्टी और ऐसे शक्तियाँ जो कि जनवादीकरण चाहते थे थाईलैंड में, वो लगता है पीछे हट गए। तो पूंजीवाद और सामंतशाही की समझौता लग रहा है कि थाईलैंड में निकल के आ रहा है।
प्रवीर, थाईलैंड के बाद हम बात करेंगे ग्वाटेमाला की। ये एक ऐसा देश है जो लंबे समय से अमरीकी दबाव में रहा है और इस बार जो यहाँ पर चुनाव हुए हैं, जो नतीजे सामने आए हैं, उससे ऐसा लगता है कि अमेरिका जिस तरह से इस देश को अपने कब्जे में किए हुए था, उसके खिलाफ लोगों ने वोट दिया है। क्या ग्वाटेमाला का भविष्य आपको दिखाई दे रहा है इस जीत के बाद?
देखिए, ये बहुत और एक अहम घटना है, हालाँकि दूसरे आ, क्या कहेंगे ग्लोब के दूसरे तरफ़, क्योंकि गुआतेमाला लैटिन अमेरिका जिसको आप कहेंगे, वो इलाका है जो कि अमेरिका और साउथ अमेरिका के बीच में है, मेक्सिको के नीचे है।
जी, लातिन अमेरिका, जी।
तो उस इलाके में सेंट्रल अमेरिका भी उसको कह सकते हैं, वहाँ की एक देश है, बहुत अहम देश है। और ये हमारे अभिधान में जब हम बनाना रिपब्लिक कहते हैं तो हम तिरपन 1953 में वापस हम जाते हैं कि जहाँ ग्वातेमाला में यूनाइटेड फ्रूट कंपनी की लिए यूनाइटेड स्टेट्स ने कू कराया था और उस वक्त जो अराबेंस गुजमन वहाँ की प्रेसिडेंट थी, उनको हटाया था क्योंकि उन्होंने सरप्लस ज़मीन जो थी यूनाइटेड फ्रंट फ्रूट कंपनी के ले ले लिया था और कहा था इसको हम गरीब जो जनता है उस पर बांटेंगे ताकि वो वहाँ खेती कर सकते हैं। तो इतनी बड़ी जो कदम उन्होंने उठाई थी अमेरिका के खिलाफ कि अमेरिका यूनाइटेड फ्रूट कंपनी उसकी एक कंपनी की ज़मीन ले ला, ले रहा है तो उसके वजह से इतनी बड़ी गुस्ताखी करने के लिए वहाँ कू की गई थी, जहाँ जॉन फॉस्टर डलेस और उनके भाई एलन डलेस एक फॉरेन सेक्रेटरी थे, एक सीआईए के हेड थे, उन्होंने पूरा नक्शा बना के कू किया था और वहाँ के गुजमन आर्बेंस को हटाया था।
जी।
इसीलिए क्योंकि यूनाइटेड फ्रूट कंपनी बनाना केले का व्यापार करता था तो दैट इज़ वाई अभी भी लैटिन अमेरिका में दुनिया में बनाना रिपब्लिक कहा जाता है, जहाँ पर आम आसानी से कू हो कराया जा सकता है।
जी, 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 जी। हम्म। जी। जहाँ कोई शासन का एक फिक्स पैटर्न नहीं है, आप जब भी चाहें अपने मन माफिक सरकार चला सकते हैं।
तो चला सकते हैं, अमेरिका करा सकती है कू। एक मनमानी कौन चलाता है? अमेरिका यहाँ कू करा सकता है। इन बनाना रिपब्लिक्स अमेरिका के चंगुल में है।
जी।
ये लोगों की एक छवि है, हमारी जो जनरेशन है, इसीलिए इस चीज़ को कहते हैं।
जी।
तो जीता कौन?
जी।
तो जीत
तो ऐसे में जो बर्नार्डो जीते हैं, बर्नार्डो की जीत भी काफी अहम है।
बर्नार्डो की जीत दो वजह से अहम है, क्योंकि पहली बार एक ऐसे शख्स आए जो कि अमेरिका की इस बनाना रिपब्लिक पॉलिसी से बिल्कुल भिन्न है और जो कि उस प्रेसिडेंट की बेटे हैं जो पहला प्रेसिडेंट ग्वातेमाला का था, जिन्होंने वहाँ डेमोक्रेटिकली इलेक्शन करा के जीत के आए थे। तो उनका बेटा है ये। तो इनकी ऐतिहासिक कहेंगे एक छवि भी है वहाँ पर कि वो उस प्रेसिडेंट के बेटा है जिन्होंने पहली बार यहाँ पर आपकी एक चुनाव से आके डेमोक्रेटिकली जीत के आया था। तो ये देखते हुए, ये देखते हुए लोगों की आशा सिर्फ़ ग्वातेमाला में नहीं, पर लैटिन अमेरिका में काफ़ी होगा कि वो ग्वातेमाला का उस दिशा में ले जाएँगे जहाँ की एक इंडिपेंडेंट पाथ ग्वातेमाला के लिए वो बना सकते हैं। वो सिर्फ़ जो है अमेरिका परस्त एक मुल्क बन के नहीं रहेगा। ये लैटिन अमेरिका में इस वक्त जो हम देख रहे हैं कि अमेरिका का विरोध नहीं है, पर अमेरिका की दादागिरी नहीं चलेगी, ये बात लोग कहना शुरू किए। इस पे हर जगह पे ऐसा नहीं है कि हवा इसी तरह चल रहा है। कुछ कहीं पर आगे चला तो पीछे भी आया, ये भी सब हो रहा है।
हम्म।
क्या कहेंगे ऐसे कूच
कई देश, हाँ, कई देश आगे जाके फिर पीछे आए, संकट में फंस गए।
कॉन्स्टिट्यूशनल कूज हो रहे हैं, तो ऐसे भी दिखाई पड़ रहा है। पर प्रवाह जो है इतिहास की इस वक्त लगता है कि हमें आज़ाद लैटिन अमेरिकन देशों की एक समूह होनी चाहिए, ये आवाज उठ रही है। हम अमेरिका के दादागिरी नहीं मानेंगे, ये बातें अब आ रही है।
जी।
मेक्सिको हो, बड़े साफ शब्दों में कहा है, जो कि पहले कभी इस तरह के बातें अमेरिका के खिलाफ मेक्सिको नहीं कहता था। अब देखा हमने कोलंबिया में, ब्राजील में, ऐसे बहुत जगहों पे आवाज आ रही है।
ब्राजील में।
ये भी है, ऐसा नहीं कि सिर्फ एक ही स्वर हो रही है। अर्जेंटीना में जो प्रेसिडेंशियल इलेक्शन में इस वक्त टॉप में है, उन्होंने कहा हम डॉलर ही अपना देश की मुद्रा बना देंगे, तो ये भी कह रहे हैं।
हम्म।
तो विरोधी धारा भी है, ऐसा नहीं कि सिर्फ एक तरफा चल रहा है, पर लग तो रहा है कि हवा अमेरिका के खिलाफ धीरे धीरे चल रहा है।
जी।
और अमेरिका के खिलाफ इतना नहीं है जितना है कि अमेरिका के प्रभुत्व हम नहीं मानेंगे, हमें अपना आजाद जो है फॉरेन पॉलिसी, अपना आजाद इकोनॉमिक पॉलिसी और अपना रिसोर्सेस पे हमारी कब्जा खुद की होनी चाहिए, ये बातें हो रही है।
उसको तोड़ना है। जी।
तो एक हिसाब से मॉनरो नीति जो अमेरिका की रही है कि लैटिन अमेरिका जो है हमारा पूरा कब्जे में होगा, हमारा ही रहेगा, वो बातें अब कम से कम लैटिन अमेरिका देश मानने के लिए तैयार नहीं है। तो ये एक तो ग्वातेमाला बनाना रिपब्लिक का शुरुआत किया था, अब लग रहा है कि फुल सर्कल आ गई है और वहां से विरोध भी शुरू हुआ है, इसीलिए ग्वातेमाला की अहमियत है।
और इसी क्रम में हम ग्वाटेमाला को देख रहे हैं। जी। 1956 से लेकर अभी तक का। जी, बहुत बहुत शुक्रिया प्रबीर। दोस्तों, है ना दिलचस्प देखना कि थाईलैंड हो या ग्वाटेमाला, डिस्टेंस कितना भी हो, लेकिन जो विश्व कूटनीति है उसका असर और उसकी मार दूर दूर तक पहुंचती है। और इसी असर को पकड़ने की हम कोशिश करेंगे अपने अगले स्पेशल शो में, जो सिर्फ होगा ब्रिक्स पर। क्या गुल खिलेगा ब्रिक्स में, क्योंकि भारत भी ब्रिक्स में अहम भूमिका अदा कर रहा है। इंतजार कीजिएगा ब्रिक्स के हमारे स्पेशल शो का। शुक्रिया।